अपराध की दुनिया में mukhtar ansari, Atiq Ahmed और मोहम्मद शहाबुद्दीन की तिकड़ी ऐसी थी कि जो दोनों प्रदेशों में मासूम जिंदगियों में दहशतगर्दी का रंग भरते थे। ये तीनों मिल करके अपना इतना बड़ा साम्राज्य इतनी आसानी से चला देते थे जो कोई सोच भी नहीं सकता, जिसकी वजह से उत्तर प्रदेश और बिहार में ऐसी तमाम घटनाएं हुई जिसमें ये तीनों मिल करके ही उसे अंजाम दिया करते थे। अपराध में खास तौर से हत्या, लूट, अपहरण जैसी घटनाएं इन दोनों ही प्रदेशों में आम हो चुकी थी और ये तीनों ही एक दूसरे को जमकर मदद भी करते थे। मदद इस तरह से कि एक दूसरे के शूटर्स और गुर्गों को छिपाने में दूसरे प्रदेशों से सहायता यही दिलवाते थे और इसके साथ ही साथ किसी खास मिशन पे जब ये किसी जाते थे तब सोफिस्टिकेटेड गन भी उपलब्ध कराने की व्यवस्था आपस में एक दूसरे की करते रहते थे। उत्तर प्रदेश में अतीक अहमद और mukhtar ansari एक बड़ा साम्राज्य बना करके चल रहे थे, तो वहीं बिहार में shahabuddin भी अपना कारोबार और साम्राज्य दहशतगर्दी का बड़ा करता जा रहा था। ऐसे में इनको सोफिस्टिकेटेड गन हर दिन की आवश्यकता बनती जा रही थी और ऐसे में अबू सलेम की एंट्री भी इस पूरी तिकड़ी में हो जाती है। अबू सलेम पाकिस्तान की सेना से सोफिस्टिकेटेड गन इनको उपलब्ध कराने का जिम्मा उठाता था, जिसके बाद उन सभी गनों से उत्तर प्रदेश और बिहार में बड़ी घटनाओं को अंजाम देने में ये सभी लग जाते थे। ऐसे में तिकड़ी अब धीरे-धीरे दोनों ही प्रदेशों से खत्म होती जा रही है। एक तरफ जहां शहाबुद्दीन की कोरोना काल में मौत हो गई, तो वहीं अतीक अहमद की हत्या कर दी गई है। इसके साथ ही साथ mukhtar ansari पर भी सजा का ऐलान हो गया है। वीडियो जर्नलिस्ट सूफी के साथ शुभम पांडे, News Nation, लखनऊ।